तो इस प्याज के पराठे को देखकर आप बिल्कुल नहीं कह सकते हैं कि मैंने इसे बिना आटा गूँथे बैटर से बनाया हुआ है। ये देख के बहुत ही यमी लग रहा है। मैं जैसे चाहे वैसे फोल्ड कर रही हूँ, ये टूट रहा बिल्कुल नहीं है। बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है और खाने में इसका कोई जवाब ही नहीं है, बहुत ही यमी है। हेलो एवरीवन, मैं हूँ रागिनी, आप सभी का स्वागत है मेरे किचन में। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ गेहूँ के आटे का बहुत ही टेस्टी नाश्ता या प्याज का पराठा, जिसे आप झटपट बना करके खा सकते हैं, वो भी बिना आटा गूँथे मैंने इसे बनाया है। चलिए इसे स्टार्ट करते बनाना। तो ये प्याज के पराठे बनाने के लिए या गेहूं के आटे का नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है गेहूं का आटा। तो यहाँ पे दो कप गेहूं का आटा ले लिया है मैंने, जिसमें मैं डाल रही हूँ बहुत ही कम सॉल्ट। सॉल्ट उतना ही नमक जितना हमको चाहिए स्वाद अनुसार मतलब। और दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बहुत ही फाइनली चॉप बारीक कट कर लिया है। साथ में धनिया का पत्ता मैंने ले लिया है। इसके साथ जो ऑनियन शीट होती है, कलौंजी और अजवाइन जो होती है, दोनों को मैंने हाफ टेबल स्पून ही लिया है और हाथों से क्रश करके इसमें ऐड कर दिया है। सारे इंग्रेडिएंट को हमें ड्राई मिक्स कर लेना है। एक बार जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो हमें इसमें पानी डालते डालते इसका बैटर तैयार करना है, थोड़ी थिक कंसिस्टेंसी वाला, मतलब थोड़ा थिक बैटर लगा के हमें तैयार कर लेना है। अब यहाँ पे मैंने एक कप पानी लिया है, एक कप पानी मैंने इसमें पूरा ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आपको जितना पानी यूज़ हो उतना पानी यूज़ करिएगा। तो फ़िलहाल मैंने यहाँ पे थोड़ा पानी ऐड किया एक कप और अच्छे से मिक्स किया। तो यहाँ पे ये अच्छे से मिक्स नहीं हुआ तो मैंने एक कप पानी और ऐड कर दिया है इसमें। एक कप पानी और ऐड करने के बाद इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से, और इसके बाद और ज़रूरत लगी तो और पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे आधा कप पानी मैंने और ऐड किया, मतलब टोटल मैं ढाई कप ढाई कप के आसपास या ढाई कप पानी इसमें ऐड कर चुकी हूँ और कंटिन्यू इसे मिलाते जा रही हूँ। तो अभी भी ये बैटर जो है मुझे बहुत ही गाढ़ा लग रहा है, तो जितना पानी बचा हुआ है थोड़ा थोड़ा करके मैं इसमें ऐड कर दूँगी और मिक्स करते जाऊँगी। तो इस बैटर को लगाने के लिए दो कप आटे के लिए मुझे तीन कप पानी लगा है। तो अगर आप एक कप आटा लेते हैं तो आपको डेढ़ कप पानी लगेगा, आप दो कप आटा लेते हैं तो आपको तीन कप पानी लगेगा। और इसके साथ जब बैटर को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया, सारे लम्स गुठलियाँ इसमें से ख़त्म कर ली, फिर मैंने इसमें डाला है एक चम्मच मेल्टेड घी। आप घी, बटर, ऑयल कुछ भी ऐड कर सकते हैं, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसे ढक करके दस मिनट के लिए साइड में रख दीजिए। दस मिनट बाद मैंने इसे ओपन किया और एक बार फिर हम इसे अच्छे से चला लेंगे और चलाने के बाद हम इसके पराठे बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पे नॉन स्टिकी तवे का यूज़ कर रही हूँ, जिस पे मैंने ना घी लगाया है ना कुछ भी किया है। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है और मीडियम फ्लेम पे मैंने डेढ़ कलछी बैटर आटे का इस पर डाल के थोड़ा सा स्प्रेड कर लिया। अब ये जो paratha मैं बना रही हूँ ये प्याज का है, जिसमें कि दरदरे प्याज है कटे हुए, इस वजह से बस ये paratha थोड़ा कम ही फूगेगा, बहुत फूगेगा नहीं। अगर आप प्याज का पेस्ट बना के डालते हैं या फिर आप कोई और फ्लेवर का paratha बनाते हैं तो आपका ये paratha बहुत ही अच्छी तरह से फूकता भी है।
अब आपको मीडियम फ्लेम पे इसे दोनों तरफ अच्छे से पकाना है। अच्छे से मतलब गैस का फ्लेम अगर आप तेज़ कर देंगे तो ये बहुत ही जल्दी पक जाएगा, जलने लगेगा और कच्चा रह जाएगा। तो मीडियम फ्लेम पे इसे दोनों तरफ से पकाइए, थोड़ा सा घी, बटर या तेल लगाते हुए, जो भी आप पसंद करते हो। और दोनों तरफ से इसे अच्छे से घी, बटर, तेल लगा करके हमें पकाना है मीडियम फ्लेम पे। तो दोनों तरफ मैंने घी लगा दिया है और अच्छे से मैं इसे मीडियम फ्लेम पे ही पका रही हूँ। थोड़ा सा टाइम लेता है ये नॉर्मल रोटी के मुकाबले पकने में, पर जब ये पक के बनता है तो बहुत ही यमी लगता है। इसका कोई मतलब बोलते हैं ना, इतना स्वादिष्ट लगता है कि नॉर्मल पराठे भी इतने टेस्टी नहीं लगते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए थोड़ा सा ये फूकना स्टार्ट हुआ है, बट बीच बीच में प्याज की वजह से ये अच्छे से फूक नहीं पा रहा है। तो यहाँ पे ये मैंने एक साइड पका लिया, मैंने इसे टर्न कर लिया और दूसरे साइड भी मैं इसे ऐसे ही थोड़ा सा प्रेस करते हुए पका रही हूँ। तो इसी तरह से हमें अपने सारे पराठे जो है ना ये पका करके हमें रेडी कर लेने हैं। और ये paratha बनाना बहुत ही आसान है, आप जल्दबाजी में भी इसे बना सकते हैं, सुबह की घाई में भी, टिफ़िन में भी बना के दे सकते हैं, लंच डिनर में भी बना के एंजॉय कर सकते हैं। तो इसी तरह से सारे पराठे हमें बना लेने हैं। और गाइज़ अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो मेरी आप सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और ये पराठे देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं, इसे अपने घर पे बना के ट्राई करिएगा, कमेंट करके बताइए कैसे लगे। मैं मिलूँगी आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए।